रक्षाबंधन का त्योहार नजदीक आ रहा है और हर भाई बहन को इस पर्व का बेसब्री से इंतजार है। रक्षाबंधन पर भाई की कलाई पर राखी बांधना एक महत्वपूर्ण और पवित्र अनुष्ठान होता है, लेकिन इस बार भद्रा काल का प्रकोप इस शुभ समय पर सवाल खड़ा कर रहा है। क्या इस बार भी रक्षाबंधन पर भद्रा का प्रकोप होगा? अगर कोई इसी वक्त राखी बांधता है तो क्या होगा? प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य Pandit Rakesh Sharma ने इस विषय पर विस्तार से जानकारी दी। भद्राकाल हिंदू पंचांग के अनुसार अशुभ माना जाता है। इस काल में किसी भी शुभ कार्य को करना वर्जित होता है। Pandit Rakesh Sharma बताते हैं, भद्रा काल का समय अशुभ माना जाता है और इस दौरान कोई भी महत्वपूर्ण कार्य जैसे विवाह, मुंडन या राखी बांधना नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से अशुभ प्रभाव पड़ता है और कार्य में विघ्न आ सकते हैं। इस बार रक्षाबंधन का त्योहार 19 अगस्त 2024 को मनाया जाएगा। अयोध्या के ज्योतिष पंडित कल्कि राम ने बताया, इस बार भद्राकाल का प्रकोप रक्षाबंधन पर पड़ेगा। भद्राकाल सुबह सात बजकर तीस मिनट से दोपहर एक बजकर तीस मिनट से रहेगा। इस समय के दौरान राखी बांधना वर्जित है। अगर कोई भद्राकाल में राखी बांधता है तो उसके परिणाम अशुभ हो सकते हैं। पंडित कल्कि राम बताते हैं कि भद्राकाल में राखी बांधने से भाई और बहन के रिश्ते में दरार आ सकती है। साथ ही यह कार्य अशुभ फल दे सकता है और भाई बहन के जीवन में समस्याएं आ सकती हैं। इसीलिए भद्राकाल में राखी बांधने से बचना चाहिए।